तो अब कुछ न्यूमेरिकल्स कर लेते हैं अपन। फर्स्ट न्यूमेरिकल्स है जो दिख रहा है आपको, the gravitational force between two body is F, if the masses of each body is double, the distance between them is half, then the force between them will be. कहने का मतलब यह है कि जैसे सपोज करिए कि यहाँ पर एक बॉडी है जिसका मास m1 है और यहाँ पर एक बॉडी है जिसका मास m2 है और इन दोनों के सेंटर ऑफ मास के बीच की दूरी जो है वो r। तो इस केस में अगर फोर्स निकालेंगे तो फोर्स की वैल्यू जो आएगी वह आएगी G M one M two upon R square. अब अगर सपोज करिए कि इसके मास को, जो इसका मास है वो नया मास जो है वो 2 टाइम्स ऑफ एम वन, मास को जो लिखा हुआ है इसमें कि if the mass of each is doubled, मतलब हर एक का मास जो है वो दोगुना कर दिया गया, यानी इसका मास भी 2 टाइम्स ऑफ एम कर दिया गया, M one, uh, 2 times of M, M, M dash जो है 2 टाइम्स ऑफ एम वन कर दिया गया, अ, एम डबल डैश जो है वो भी आपको 2 टाइम्स ऑफ एम टू कर दिया गया। और इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस जो यहाँ पे आर है, जो यहाँ पर हाफ है, यानी अब डिस्टेंस भी जो है वो आर बाई टू हो गया। तो उस केस में जब फोर्स का फॉर्मूला लिखेंगे तो हमारा आएगा G 2 times of M one into 2 times of F dash की बात कर रहा हूँ, 2 times of M two upon R by two the whole square. अगर इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको यहाँ पे बन जाएगा जी, यहाँ पर two into two four, M one M two, और यहाँ पर देखेंगे तो आर स्क्वायर अपॉन फोर में है तो ऊपर जाके गुना हो जाएगा into four, four into four आपको हो जाएगा sixteen G M one M two upon R square. ठीक है, अब अगर एफ डैश की वैल्यू निकालनी हो तो कैसे करेंगे? ये रहा इक्वेशन नंबर 1 और ये रहा इक्वेशन नंबर आपको 2, तो 1 डिवाइडेड बाई 2 करेंगे। अगर मान लीजिए कि 1 डिवाइडेड बाई 2 कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, F divided by F dash. तो उसमें अपन देखेंगे तो ऊपर में होगा G M one M two upon R square, नीचे में हो गया, अ, जी 4 times of M one M two, four into four मैंने 16 कर दिया तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट 16 लिख देता हूँ। तो यहाँ पर हो जाएगा आपको 16 16 16 M one M two into R square. G से जी cancel, M one M two से M one M two cancel, R square से आर कैंसिल, यानी एफ अपॉन एफ डैश जो आया वह आया वन बाई सिक्सटीन। यानी अगर एफ डैश की क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो एफ डैश जो हो जाएगा that one will be equal to 16 times of F. तो देखा आपने कितने आसान तरीके से इस क्वेश्चन को मैंने सॉल्व कर दिया है ना। आप भी थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे तो इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चंस आपसे सॉल्व हो जाएंगे। अब चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, that is question number 2।
तो इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर टू में क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर टू में कह रहा है कि two particle of masses four K G and eight K G are kept at x is equal to minus two M and x is equal to four M respectively, then the net force acting on a third particle of mass one K G kept at the origin in newton. कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर अगर कोऑर्डिनेट सिस्टम को अगर अपन ड्रॉ करते हैं, सिर्फ एक्स एक्सिस की बात है, सिर्फ एक्स एक्सिस का ड्रॉ करते हैं, ये रहा ओरिजिन, तो इसका पॉइंट हो गया जीरो। यह जो है इसका कोऑर्डिनेट अपन फोर रखे हैं, डेट इज फोर मीटर के डिस्टेंस पे है तो फोर मीटर, और इधर है तो आपको माइनस टू मीटर। यहाँ पर एक मास रखा गया है, उस मास का वैल्यू जो है आपको फोर के जी दिया गया। अच्छा, पहले x equal to minus two पे फोर के जी है, है ना, और x is equal to four पे आपको दिया गया है एट के जी, और यहाँ पर एक और मास रखा गया डेट इज वन के जी, और इस पर जो नेट फोर्स लग रहा है उसको निकालना है। तो ये फोर के जी के कारण से जो ये आपका वन के जी का जो मास बॉडी है इस पर फोर्स जो लगेगा, इसको मैं, अ, सेंटर पर रखता हूँ ताकि, अ, इसको मैं सेंटर पर रखता हूँ ताकि, चलिए ये रहा आपको सेंटर। तो सेंटर पर जो इस पे वन के जी का मास है इस पे इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा that one will equal to F one, और इस पर इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा एफ टू। आप देख सकते हैं कि एट के जी का मास ज्यादा है, यानी F two will be greater than F one. और एफ नेट अगर मुझे निकालना हो तो एफ नेट में कैसे निकालूंगा, बड़ा माइनस छोटा फोर्स, एफ टू बड़ा होगा। क्यों बड़ा होगा? क्योंकि यहाँ पर वन के जी, यहाँ पे एट के जी है, एफ वन में वन के जी है और फोर के जी है। तो मासेस जब बड़ा होता है तो उसका द्वारा लगने वाला बल जो है वो भी बड़ा होता है, यानी कहीं ना कहीं देखा जाए तो एफ टू बड़ा होगा। यानी यहाँ पर एफ नेट अगर अपन निकालेंगे तो वह आपको आएगा F two minus F one. अब एफ टू की वैल्यू निकालेंगे और एफ वन की वैल्यू निकालेंगे। एफ वन की वैल्यू कैसे निकालते हैं, F one equal to G M one M two upon R square. G का जी वैल्यू हो जाएगा, एम वन के आपको हो जाएगा वन के जी, एम टू हो जाएगा फोर के जी, यानी डेट वन इज वन इंटू फोर अपॉन उनके बीच का डिस्टेंस डेट इज टू मीटर, तो यहाँ पे हो जाएगा टू दी होल स्क्वायर। होल स्क्वायर से डेट इज फोर, फोर से फोर कैंसिल हो गया, यानी एफ वन की वैल्यू अगर जी के टर्म्स में देखेंगे तो आपको जी आ गया। अच्छा, उसी तरीके से एफ टू की वैल्यू देखेंगे तो एफ टू की वैल्यू अगर जी के टर्म्स में देखेंगे तो क्या आ जाएगा, G M one, M one that is one K G है ना, M two is equal to eight K G, तो one into two eight K जी, वन इंटू एट अपॉन उसके बीच का जो डिस्टेंस है वो फोर है, तो डेट इज फोर दी होल स्क्वायर। तो फोर दी होल स्क्वायर आपको कितना हो जाता है, वो सिक्सटीन हो जाता है, यानी eight upon sixteen capital G that is G by G by two, cancel हो गया ना, एट, एट वन जे एट, एट टू जे सिक्सटीन, डेट इज जी बाई टू। तो इसको अगर वैल्यू पुट करते हैं तो यहाँ पे आपको आ जाएगा जी और यहाँ पर आपको आ जाएगा जी बाई टू, कि जो एफ टू है वो वैल्यू आपको छोटी होगी। रीजन ये है कि इसके बीच का डिस्टेंस भी बढ़ गया, भले ही मास आपका यहाँ पे ज़्यादा है पर डिस्टेंस बढ़ गया, इस कारण से जो एफ टू की वैल्यू है वो छोटी है, यहाँ पे जी बड़ा है और जी छोटा है। यानी कहने का मतलब यह है कि ये, ये जो फोर्स होगा एफ वन यह बड़ा होगा और एफ टू छोटा होगा, जी के टर्म्स में आप समझ पा रहे हैं। तो यानी एफ नेट अब F two minus F one नहीं लिखेंगे, अब जो एफ नेट लिखेंगे वह हम लिखेंगे, आ, F1 minus F2, और नेट फोर्स जो होगा वह नेट फोर्स टुवर्ड्स इस डायरेक्शन ही होगा, और ये F नेट कितना हो जाएगा, F नेट होगा F1 माइनस F2। तो F1 कितना दिया हुआ है, F1 दिया हुआ है G, और F2 कितना दिया गया है G बाई टू, यानी ओवरऑल फोर्स देखा जाए that will be equal to G by two, यानी यहाँ पे ऑप्शन नंबर 3। तो देख रहे हैं कितने आसान तरीके से न्यूमेरिकल सॉल्व हो जा रहे हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये दिखा हुआ है कि if the radius of earth is decrease by 10% the mass remaining unchange then the acceleration due to gravity is. तो सबसे पहले हम लोग एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का फॉर्मूला देखेंगे। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का जो फॉर्मूला होता है that is G M upon R square. जो रेडियस होता है उसका अपन स्क्वायर करते हैं और ऊपर में जो जी लिखा हुआ है that is acceleration due to gravity of the earth, और आर का जो वैल्यू है वह है आपको रेडियस, जो प्लेनेट है उस जिसकी रेडियस। कहने का मतलब यह है कि जैसे सपोज करिए कि यह एक प्लेनेट है और इसका acceleration due to gravity on the earth surface निकालना है, यह रहा इसका रेडियस आर और यह रहा इसका मास एम। तो स्मॉल जी की value on the surface of that planet is equal to G into capital M by R square. G हो गया आपको universal gravitational constant, capital M उसका मास हो गया और कैपिटल आर जो है उस प्लेनेट का आपको रेडियस हो गया। अब यहाँ पर यह दिया हुआ कि if the radius of the planet is decrease by 10%, मतलब स्टार्टिंग में रेडियस आर था और जो रेडियस फाइनल हो गया मतलब तो बाद में वह हो गया डिक्रीज बाई 10%, यानी आर माइनस आर का 10%। अगर इसको अपन सिंप्लीफाई करेंगे तो यह कितना आ जाएगा, आर माइनस यहाँ पर 100 है और यहाँ पे 10 है, तो पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो गया, दैट इज आर बाई 10। अगर पॉइंट में कीजिएगा तो ये हो जाएगा 0.1 आर, तो 0.1 आर, 1 माइनस 0.1 आर ये हो जाएगा आपको 0.9 आर। मतलब जो फाइनल रेडियस है वह आपको इनिशियल के कंपेयर में देखिएगा तो वह आपको हो जाएगा 0.9 टाइम्स ऑफ रेडियस। तो then the acceleration due to gravity is, इसमें मासेस जो है वो अनचेंज्ड है, तो कहने का मतलब है कि इनिशियली मान लीजिए एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी अपन सपोज करिए दिस वन था और फाइनली अगर जी डैश देखा जाए तो वो जी एम अपॉन यहाँ पे जो हो जाएगा वो आर डैश हो जाएगा, और आर डैश को अगर मान लीजिए कि आर के टर्म्स में हम लोग लिखते हैं तो क्या लिखेंगे, G M upon 0.9 times of R, इसका स्क्वायर भी करेंगे तो स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा जी एम और 0.9 का स्क्वायर करेंगे तो 0.81 into R the whole square. तो यहाँ पर अपन देख सकते हैं कि जो हमारा वैल्यू आया that is G dash is equal to G, G M upon R square that is G, तो उसकी जगह पे मैं जी रख दिया और यहाँ पे हो गया 0.81, यानी G dash is equal to G upon 0.81। अब मुझे यह निकालना है कि जी डैश जो है इंक्रीज्ड होगा या डिक्रीज्ड होगा या इंक्रीज होगा तो कितने टाइम्स इंक्रीज होगा। तो आप देख सकते हैं कि अगर मैं इसको पॉइंट को हटाता हूं तो यहाँ पे आपको आ जाएगा 100, यानी जी डैश जो आ जाएगा 100 जी बाई एटी वन। अब यहाँ पर लिखता हूँ तो जी डैश इज इक्वल टू हो जाएगा 100 जी बाई एटी वन। अगर इसको आप परसेंटेज में निकालेंगे तो इसका अगर आप परसेंटेज करते हैं तो इसको परसेंटेज में कैसे निकालेंगे, कितना इंक्रीज हुआ है, तो इसको अगर अपन परसेंटेज निकालेंगे तो into divided by G into hundred percent, इसको आप सॉल्व करेंगे तो यह आपको आएगा वन वन नाइन परसेंट, यानी जो आपका जी है वह आपका नाइनटीन परसेंट जो है वो इंक्रीज किया हुआ है, that is option number four. तो देख सकते हैं कितने आसान शब्दों में आपको क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं। तो that is question number three. अब आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल जो है हमारा यह क्वेश्चन नंबर फोर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर फोर यह कहता है कि इसमें जो है अब आपका मास चेंज हो रहा है। The acceleration due to gravity on the surface of the earth is small g. If the earth is shrinks to one point eight of its volume without any change in its mass, the value of acceleration due to gravity on the surface of the earth. मतलब यहाँ पर भी आपको मासेज में कोई भी चेंज नहीं हो रहा है, without any change in its mass. और पिछले वाले में भी मास रिमेनिंग अनचेंज, उसमें भी मास में चेंज नहीं था। तो उसके बाद the acceleration due to gravity on the earth surface is, the acceleration due to gravity on the earth surface is. तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो स्मॉल जी का वैल्यू अपने को पता है, स्मॉल जी का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो स्मॉल जी का वैल्यू अपना होता है G M by R square, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि अर्थ श्रिंक कर रहा है one upon eight of its volume. अगर ओरिजिनल केस में वॉल्यूम देखें तो वॉल्यूम कितना था, four by three pi R cube. ये वॉल्यूम कैसे आया, तो जैसे सपोज करिए कोई स्फेयर है और उसका जो रेडियस है वो आर है, तो उस केस में जो गोला, जो रेड स्फेयर है उसका वॉल्यूम जो होता है वो होता है four by three pi into R cube. अब यहाँ पर क्या है कि जो फाइनल इसका वॉल्यूम हो रहा है वह आपको इसका वन अपॉन एट हो जा रहा है, यानी four by three pi into R cube by eight हो जा रहा है। अगर इसको हम लोग थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें तो आप कैसे लिख सकते हैं, four by three pi into R by two the whole cube. यानी यहाँ पर जो नया रेडियस हुआ, जो नए वॉल्यूम के कारण से जो नया वॉल्यूम मेरा हुआ वो श्रिंक हो गया। तो नया वॉल्यूम जो श्रिंक हो गया उसका वॉल्यूम अगर आप देखेंगे तो वॉल्यूम कितना आया, तो उसका वॉल्यूम आया four by three pi into R by two the whole cube. अब R by two the whole cube जो है वही मेरा नया रेडियस हो जाएगा, यानी R dash will be equal to R by two. यानी जो पुराना रेडियस है, पुराना रेडियस आपको कितना था आर, तो नया रेडियस जो है वो श्रिंक होने के कारण से रेडियस कम हो गया। अब यहाँ पर अगर मैं जी डैश निकालता हूं तो जी डैश का फॉर्मूला क्या हो जाता है, जी इंटू एम। मास आपका सेम है लेकिन रेडियस जो है वो आपका हाफ हो गया और उसका करेंगे अपन स्क्वायर। तो इसको अगर थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा जी एम और यहाँ पे टू का स्क्वायर जो आपको ऊपर चला जाएगा अपॉन आर स्क्वायर. ये इक्वेशन नंबर सपोज करिए वन है और ये इक्वेशन नंबर टू है। अगर वन डिवाइडेड बाई टू करते हैं तो देखिए यहाँ पर जी, जी एम से आपको जी एम कैंसिल हो गया, आर स्क्वायर से आपको आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, यानी जी Upon g dash, g upon g dash आपको कितना आ गया, दैट इज वन बाई फोर। अगर जी डैश की वैल्यू देखें तो जी डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 4 टाइम्स ऑफ स्मॉल जी, यानी जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वह आपका क्या हो जाएगा, वह आपको 4 गुना बढ़ जाएगा। तो यह हो गया आपको क्वेश्चन नंबर 4। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दैट इज क्वेश्चन नंबर 5। तो क्वेश्चन नंबर 5 अगर अपन देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर 5 देखिए क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 5 दिया हुआ है, बहुत आसान देखा है कि small g on the surface of the earth is 9.8 metre per second square, find out its value at the depth of 3200 kilometre पर। देखिए हम लोगों ने अभी फॉर्मूला में भी देखा था कि जैसे सपोज करिए अर्थ है और इससे अगर अपन डी डेप्थ नीचे आते हैं, डी डेप्थ अगर नीचे जाते हैं तो यहाँ पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का जो फॉर्मूला लगेगा वो लगेगा g dash is equal to g into 1 minus D upon R E. R E बोले तो रेडियस ऑफ द अर्थ। यहाँ पर रेडियस ऑफ द अर्थ आपको 6400 किलोमीटर दिया हुआ है और जो डेप्थ है वो आपको दिया हुआ है 3200, यानी यहाँ पर जी डैश की जो वैल्यू निकलेगा वो निकलेगा जी इंटू 1 माइनस 3200 डिवाइडेड बाई 6400। अगर इसको और सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा जी into 1 minus 3200 divided by four thousand two, uh, six thousand four hundred is 1 minus half, तो 1 माइनस हाफ हो जाता है that is half, that is g by two, यानी जी डैश की जो वैल्यू आ जाएगी that is g by two, G by, uh, जी होता है 9.8 बाई टू दैट इज 4.9, यानी आंसर आपको हो सकता है इसमें दैट इज ऑप्शन नंबर 3। तो देख सकते हैं कितने आसान, अ, इजी इजी क्वेश्चंस आते हैं और इसमें आपको अप्रोक्सीमेशन का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा और इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। यह हो गया आपको क्वेश्चन नंबर 5। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए दैट इज क्वेश्चन नंबर 6। आप क्वेश्चन नंबर 6 को देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर 6 क्या कहता है कि if small g acceleration due to gravity on the surface of the earth having radius capital R, the height at which the acceleration due to gravity reduce to g by two. कहने का मतलब यह है कि ये रहा आपका अर्थ, इसके सरफेस पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी आपको जी दिया हुआ है, अर्थ या कोई भी प्लेनेट बोल सकते हैं, इसका मास आपको कैपिटल एम है और इसका रेडियस जो है वो आपको आर दिया हुआ है। तो आपको यह बताना है कि किस हाइट पर, किसी भी हाइट पे ये जो हाइट है वो हाइट आपको बताना है जिस हाइट पर इस एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है वो क्या हो जाए, जी बाई टू हो जाए। यही क्वेश्चन पूछ रहा है कि at which the acceleration due to gravity reduce to g by two, मतलब वो हाइट बताना है जिस पे acceleration due to gravity g by two हो जाए। सबसे पहले हम लोग फॉर्मूला देखेंगे तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का फॉर्मूला जो होता है वो होता है G M by R square. अगर सरफेस की बात करें तो सरफेस जो है वो आपको सेंटर से कितनी दूरी पे है, तो रेडियस की दूरी पे है, यानी जी का वैल्यू हो जाएगा G M by R square. लेकिन अगर मान लीजिए कि उस ऑब्जेक्ट को अगर सरफेस से अगर अपन ऊपर ले जाते हैं, एच हाइट ऊपर ले जाते हैं तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितना हो जा रहा है, दैट इज जी डैश, और यह दिया हुआ है मेरा जी बाई टू, तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा जी एम, और हाइट अगर मेरा एच है, जैसे इस पॉइंट पे ले गया तो अब ये डिस्टेंस मैं देखूँगा तो ये हो गया आपका एच और ये डिस्टेंस जो हो गया वो आपको रेडियस, तो यानी टोटल जो हो जाएगा डिस्टेंस वो हो जाएगा R plus H the whole square. ये हो गया इक्वेशन नंबर वन और ये हो गया इक्वेशन नंबर टू। अब इन दोनों को अपन डिवाइड कर देते हैं, तो डिवाइड करेंगे तो जी से जी कैंसिल हो जाएगा, जी एम से जी एम कैंसिल हो जाएगा, यानी यहाँ पर कितना आएगा, यहाँ पर आ जाएगा आ, ये one divided by half, that is ये टू ऊपर चला जाएगा। ठीक है, आप ऐसा करिए, है ना, टू डिवाइडेड बाई वन कीजिए, टू डिवाइडेड बाई वन कीजिए, यानी हाफ आपको नीचे आ जाएगा और यहाँ पर जो आएगा वो आएगा आर स्क्वायर और यहाँ पर आ जाएगा R plus H the whole square. H को जो है वो आपको रेडियस के टर्म्स में निकालना है। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, नीचे को ओपन करेंगे तो ये आपका आर स्क्वायर आर स्क्वायर हो जाएगा और a plus b the whole square है तो ये हो जाएगा a square plus b square plus two a b. अब इसको अपन क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने से यहाँ पर आपको जो मिलेगा वो मिलेगा a square plus b square plus two a b, और यहाँ पर ले जाएँगे तो ये हो जाएगा two times of R square, क्योंकि क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो टू इधर आ जाएगा। अगर अपन एक मुझे एच की वैल्यू निकालनी है तो आर स्क्वायर को अगर अपन उस तरफ ले जाते हैं तो आर मेरा कितना आ जाएगा, तो यह आपको आ जाएगा, या आर स्क्वायर को इधर ले आता हूँ तो एच की वैल्यू निकालनी है तो ये हो जाएगा h square plus two times of R H, और यहाँ पे आर स्क्वायर है और यहाँ पे टू आर स्क्वायर है, इसको इधर ले आएँगे तो यहाँ पे प्लस में है और ये माइनस में है, तो ये हो जाएगा minus times of R square is equal to zero. अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो वेरिएबल है वो आपका एच है और एच के टर्म्स में आपका क्वाड्रेटिक बन गया। अभी ये जैसे समझ में नहीं आ रहा है तो आप जैसे मान लीजिए क्वाड्रेटिक के फॉर्मेट में देखना चाहते हैं तो एच को आप एक्स मान लो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा x square plus two times of x into h, ये हो जाएगा एक्स इंटू एच और माइनस यहाँ पर हो जाएगा, हम्म, एक मिनट, एक्स इंटू एच नहीं होगा, एच को मैंने एक्स माना है तो एक्स इंटू आर हो जाएगा, यह जो होगा एक्स इंटू आर हो जाएगा। ठीक है, तो यह हो जाएगा मेरा एक्स इंटू आर हो जाएगा और ये हो जाएगा minus r the whole square. इसको जब अपन सोल्व करेंगे तो इसमें एच की वैल्यू जो आपको आएगी वह एच की वैल्यू कितनी आएगी, तो वह एच की वैल्यू आ जाएगी under root two r minus one, ये आ जाएगा under root two r minus one into r. ये ऑप्शन आपका नंबर कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर फोर। तो देख सकते हैं कितने आसान तरीके से क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं। यह हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, that is question number seven.
इस क्वेश्चन नंबर सेवन एस्केप वेलोसिटी से लिया गया है, बहुत इजी है। इसमें क्या लिखा हुआ है? इसमें यह लिखा हुआ है कि the escape velocity from the earth is 11.11 kilometre per second. The escape velocity from a planet having twice the radius and same density as of the earth is. मतलब आपको दिया हुआ है, क्वेश्चन यह दिया हुआ है कि the escape velocity from the earth is 11 kilometre per second. यह आपको अर्थ है, यहाँ से जो एस्केप वेलोसिटी है, सबसे पहले एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला देखते हैं कि एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है। तो एस्केप वेलोसिटी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है under root two G M, M की जगह पे मैं कैपिटल एम लिखता हूँ, upon under root of under root two G M upon R. यह जो फॉर्मूला होता है, यह फॉर्मूला होता है मेरा एस्केप वेलोसिटी का। अब यहाँ पर सवाल यह है कि अगर मान लीजिए कि मास ऑफ अर्थ डाला, रेडियस ऑफ अर्थ डाला, तो ये वैल्यू जो आ गया वो आपको 11 किलोमीटर पर सेकेंड आ गया। एग्जैक्टली अगर देखा जाए तो 11.2 आता है, लेकिन यहाँ पर 11 दिया है तो अपन 11 करके ही सॉल्व करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो है the escape velocity from a planet having twice the radius, मतलब अब उस प्लेनेट का आपको एस्केप वेलोसिटी निकालना है जिसका रेडियस जो हो जाए वो क्या हो जाए, डबल हो जाए। तो रेडियस को आपने डबल कर दिया and same density as the earth, density आपका सेम है, तो देखो जी में तो कोई चेंजेस नहीं होगा, लेकिन मास आपका बदल जाएगा। मास कितना हो जाएगा, एम डैश। अब ये एम डैश की वैल्यू निकालना होगा। तो देखिए यहां पर अपन देख सकते हैं कि जैसे सपोज करो रेडियस आर है तो four by three pi into R cube का जो मास था वो आपको एम था, लेकिन अब आपको जो रेडियस है वो डबल हो गया, डेंसिटी आपका सेम है, यानी उस केस में देखा जाए तो एक का जो मास हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, M by four by three pi into R cube. लेकिन मुझे जो मास निकालना है वो यहाँ पे टू आर वाले प्लेनेट का, तो अगर मान लीजिए कि वॉल्यूम हो जाए four by three pi into two R the whole cube, तो उसका जो मास हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, M upon four by three pi into R the whole cube into four by three pi into two R the whole cube. यहां से अगर अपन देखेंगे तो four pi four pi cancel हो जाएगा और आर क्यू से यहाँ पे आर क्यू भी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे बस बचेगा इंटू एट बचेगा। एट मैं अलग से नहीं लिखूंगा, अदरवाइज आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि एट अलग से लिखा हुआ, मतलब यहाँ पे बचेगा एट। तो ये जो आ जाएगा वो आ जाएगा एट टाइम्स ऑफ एम, यानी मास जो है मेरा वो भी मेरा क्या हो गया, वो आठ गुना बढ़ गया। बस यही बात ध्यान में रखना है कि अगर सेम डेंसिटी का अगर, अ, प्लेनेट है और उसका रेडियस अगर आपने डबल किया तो मास आपको एट टाइम्स इंक्रीज हो गया, यानी एट टाइम्स ऑफ एम हो गया। तो अब यहाँ पे एम डैश की जगह पे हम लोग eight times of M put करेंगे, तो यहाँ पे हो गया under root two G into eight times of M upon two times of R. तो देखिए टू से आपको यह एट कैंसिल हो जाएगा, फोर आ जाएगा, यानी यहाँ पे आ जाएगा फोर। ये फोर को अगर अपन, अ, स्क्वायर से बाहर निकालेंगे तो ये हो जाएगा under root two G M upon R. ये जो वैल्यू था, ये वैल्यू अपना था इलेवन किलोमीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पर हो जाएगा टू टाइम्स ऑफ इलेवन किलोमीटर पर सेकेंड और ये आपको आ जाएगा बाईस किलोमीटर पर सेकेंड, यानी ये ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा वन। देखिए कितने आसान तरीके से क्वेश्चन सॉल्व होते हैं और यह था आपका क्वेश्चन नंबर सेवन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है कि two satellites are revolving around the earth at a distance height, at a different height. The ratio of their optical speed is two is to one. If one of them is at a height of hundred kilometre, the height of the other satellite is. देखिए कहने का मतलब बहुत सिंपल सा है कि ये मान लीजिए सपोज करिए कोई प्लेनेट है, यहाँ पर एक सैटेलाइट है और यहाँ पे एक दूसरा सैटेलाइट है। आ, दूसरा सैटेलाइट को मैं इधर रखता हूँ, ये एक दूसरा सैटेलाइट है। जो पहला सैटेलाइट है उसकी जो their orbital speed is two is to one. ये मान लीजिए फर्स्ट सैटेलाइट की यहाँ पर जो वेलोसिटी है, ये, ये आप मान लीजिए टू टाइम्स ऑफ वी ले लीजिए और ये जो सेकेंड सैटेलाइट है उसकी तो ऑर्बिटल वेलोसिटी को आप वी ले लीजिए, क्योंकि यहाँ पे टू इज टू वन मतलब सेकेंड वाले की वेलोसिटी ज्यादा है और, अ, फर्स्ट वाले की वेलोसिटी डबल है और सेकेंड वाले की वेलोसिटी क्या है, कम है। अब आपको निकालना है कि इसका जो हाइट होगा, पहले वाले का हाइट जो है वो भी आपको दिया हुआ है, तो फर्स्ट वाले का हाइट जो है वो आपको दिया हुआ है hundred kilometre. If one of them is at a height of hundred kilometre, यानी ये जो है आपको हंड्रेड किलोमीटर के हाइट पे है, जिसकी वेलोसिटी आपको ट्वाइस है, उसका हाइट जो है हंड्रेड किलोमीटर है और इसका जो हाइट है दैट इज एच डैश, इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। तो सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि जैसे मान लीजिए कोई प्लेनेट है तो वो चारों तरफ अगर रिवॉल्व कर रहा है विथ वेलोसिटी we, तो उस वी का फॉर्मूला क्या होता है। तो उस वी का फॉर्मूला हम लोग देखेंगे, तो उस वी का फॉर्मूला जो होता है वो होता है under root of G M by H. H मतलब होता है height from the centre, centre of the earth से जो प्लेनेट से जो हाइट है उससे लेते हैं। तो यहाँ पर आपको एच की वैल्यू जो है वो अगर मान लीजिए कि इस वाले हाइट से देखें तो ये हाइट एच है और ये रेडियस आर है, यानी यह फॉर्मूला बदल के हो जाएगा under root of G M upon R plus H. ये एच डैश जो है वो एच डैश मतलब सेंटर ऑफ द प्लेनेट है, लेकिन यहाँ पर सेंटर ऑफ द प्लेनेट नहीं दिया गया, यहाँ पे हाइट फ्रॉम द सरफेस दिया गया। तो इसको हाइट फ्रॉम द सरफेस कैसे लिखेंगे, तो ये जो, ये जो हाइट है, सेंटर से जो डिस्टेंस है उसको हम लोग लिख सकते हैं हाइट प्लस रेडियस। तो यहाँ पे हम लोग ने लिख दिया रेडियस प्लस हाइट, और ये हो गया आपको कैपिटल जी और ये हो गया कैपिटल एम। तो यह आपका फॉर्मूला हो गया वेलोसिटी का। अब इसी फॉर्मूला को यहाँ पर पुट करेंगे। जैसे मान लीजिए फर्स्ट केस में देखा जाए तो फर्स्ट केस में वेलोसिटी v1 कितना होगा, that one will be equal to under root of G M upon radius की जगह पे रेडियस आ जाएगा, हाइट आपका दिया हुआ 100 किलोमीटर। वेरी गुड। सेकेंड देखा जाए, और ये v1 की वैल्यू भी दी गई है, तो v1 की वैल्यू कितना दिया गया टू इज टू वन, ठीक है। अब यहाँ पर मान लीजिए कि v2 देखा जाए तो v2 कितना हो जाएगा, under root of G M upon R plus H. ये जो हाइट है, जो एच डैश मैंने यहाँ पे लिया, ये हाइट का डैश हो गया। अब ये इक्वेशन नंबर आपका हो गया वन और ये हो गया इक्वेशन नंबर टू। अगर वन डिवाइडेड बाई टू करते हैं, पहले से दूसरे को अगर डिवाइड करते हैं, तो ये हो जाएगा v one upon v two, ये हो जाएगा v one upon v two, जिसकी वैल्यू अगर देखेंगे तो v one two times is to one है, यानी यह हो जाएगा टू इज टू वन। यहां पर अगर डिवाइड करेंगे तो under root of g one G M under root of G M ये कैंसिल हो जाएगा, यानी जो बचेगा वो क्या बचेगा, डिनोमिनेटर में है तो यह नीचे रहेगा और ये ऊपर आ जाएगा, यानी यहाँ पे हो जाएगा under root of R plus H dash upon under root of R plus hundred, that is under root of R plus hundred. अब मुझे एच डैश की वैल्यू निकालनी है, तो एच डैश की वैल्यू मैं कैसे निकालूंगा, स्क्वायर कर दूंगा। तो अगर मान लीजिए कि मैं दोनों तरफ स्क्वायर करता हूं तो एक तरफ ये हो जाएगा four is to one is equal to, वहां पर कितना हो जाएगा R plus H dash upon R plus hundred. अच्छा, रेडियस आपको दिया हुआ है अर्थ सैटेलाइट का सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड किलोमीटर, यानी यहां पर इस वैल्यू को पुट करेंगे तो six thousand four hundred plus H dash upon six thousand four hundred plus hundred is equal to four is to one. अब ये हो जाएगा सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा six thousand five hundred into four, और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा six thousand four hundred plus H dash. इसको अगर अपन थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके सॉल्व करेंगे तो six thousand five hundred, uh, six thousand five hundred into four minus six thousand four hundred that will be equal to H dash. अगर इसको हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे तो यह आपको आंसर आ जाएगा nine one nine six double zero kilometre. तो देखा आपने कितने आसानी से एट नंबर क्वेश्चन आपका बन गया, ठीक है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।